नमस्कार अंपीलाईपी खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ प्रिया सिंग और आईए सबसे पहले नजर डालते हैं हेटलाइन्स की ओर मुखे मंत्री शिवराज सिंग चोहां ने इन दोर में अखिल भार्ती विद्यार्ती परिशत के सम्मेलन को किया संबोधित जनसंपर्क मंत्री डॉक्टर नरुतम मिच्रा ने दतिया में शुगर मिलका किया शुभारम और प्रभारी मंत्री डॉक्टर गौरी शंकर शेजवार के मिरततों में जबलपूर जिले में शुरू ही नर्वदा सेवा याक्रा और अफ़ खबरें विस्तार से मुखे मंत्री शिवराज सिंग चोहान ने युवाओ का आवान किया है कि वेजलेवं परियावरं सनरक्षण के लिए आगे आएं और समाज और सरकार के कारे में सहयोग करें शिवराज सिंग चोहान आज इंदोर में अखिल भारती विद्यार्ती परिशक के राष्ट्य अधिवेशन को संबोधित कर रहे थे इस अवसर पर उच्छे सिक्षा मंत्री जैभान सिंग पवया, महिलावाल विकास मंत्री, श्रेमती अर्चना चिटनिस, तकनीकी सिक्षावम कौशल विकास राज्य मंत्री, दीपक जोशी, महापौर मालेनी गोड, पूरो मंत्री कैलाश विजय वर्गिये, विक्रम वर्म और इंदर विकास प्राधिकरण के अध्यक्षि शंकर लालवानी सहीत, जैन प्रतिनिदी और युवा उपस्थित थे सर्वधर्म संभाव की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए, मुखे मंत्री निवास पर 27 दिसंबर को क्रिस्मस समारो कायोजन किया जा रहा है समारो में प्रभू इशू का जन्म पूरे अर्स उल्लास के साथ मनाया जाएगा मुखे मंत्री शिवराज सिंग चोहान मुखे अतिती होंगे समारो में प्रदेशवर से, मसीझ समाच के सदत्से और सभी धर्मों के धर्म गुरू उपस्थित रहेंगे मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहां ने मा नर्वदा के प्रतियास्ता और विश्वास व्यक्त करने की विधी और विवार में बदलाओ की जरूरत बताई है उन्होंने आवान किया है कि नर्वदा मा के उपासना पेड लगा कर ती जाए गंदगी और पूजन सामगरी को नर्वदा नदी में प्रवाहित नहीं करी मुख्यमंत्री सोमवार को नर्वदा सेवा यात्रा में पद्यात्रा के दौरान जनसमवात कारिक्रम को संबोधित कर रहे थे फिलाल इस पुलेटिन में इतना ही बाकी की तमाम खबर के लिए आप देखे रहे मस्टीवी डॉटिन नमस्कार नमाम देवि डर्मझे नमाम देवि डर्मझे